तो दोस्तों इस कार को बनाने के लिए मैंने यहाँ पर ले लिया है एक मोबाइल की बैटरी और साथी साथ मैंने यहाँ पर लिया है एक लॉली पॉप की स्टिक जैसा क्या आप देख सकते हो अभी मैं इसे सुपर गुलू की मदद से इस बैटरी के ओपर कुछ इस तरीके से चिपका दूँगा यहाँ पर दोस्तों मैं इलेक्ट्रिक टेप की मदद से इसे लपेट लूँगा ताकि यह मजबूत हो जाए यहाँ पर मैंने ले लिया है एक साइकल का स्पोक और इसके ओपर मैं सेलो टेप लपेट रहा हूँ यह सेलो टेप मैंने लपेट के हो चुका है और यहाँ पर मैंने लिया है एक चोटा सा गेर इस gear को मैं इस cycle की spoke में कुछ इस तरीके से attach कर दूँगा और super glue की मदद से इसे fix कर लूँगा तो जल्दी से इसे इसके अंदर लगाते है और अब यहाँ पर मैंने लिया है दोस्तो दो bottle caps जैसा कि आप देख सकते हैं इसके बीच में मैं ठीक बीचो बीच होल कर रहा हूँ तो होल्स हो चुके है दोस्तो और इसे जल्दी से fix कर लेते हैं तो देखिए दोस्तो काफी बहतर तरीके से fix हो चुके है अब चलिए आगे के tires बनाते हैं उसके लिए भी मैंने सेम दो bottles cap ले लिए हैं इनके भी बीच में मैं कुछ इस तरीके से holes कर लूँगा यहाँ पर मैंने एक cycle का spoke लिया है अब मैं इसे इसमें fix कर दूँगा और इसे आगे हम fix कर लेंगे इसे मैं super glue की मदद से चिपका लूँगा चारो tires को दोस्तों इस car को power देने के लिए मैं use करने वाला हूँ 3 volt की DC motor जिसके साथ एक gear attach है जिसको मैं कुछ यहाँ पर इस तरीके से fix कर दूँगा super glue की मदद से दोस्तों हमारी कार लगबग ready हो चुकी है अब हम चलते हैं दोस्तों electronic पार्ट पर यहाँ पर मैं ले रहा हूँ एक transistor जिसका नाम है BD140 एक capacitor ले रहा हूँ 10 volt 470 microfarad और एक IR receiver ले रहा हूँ तो जो wiring connection रहेगे कुछ इस तरीके से आपको करने है जैसा कि आपको screen पर शो हो रहा है इसका wiring diagram आपको description में भी मिल जाएगा तो दोस्तों हमारी wiring complete हो चुकी है अभी यहाँ पर मैं आपको बताता हूँ input के लिए आपको यह वायर्स यूज करने और output के लिए यह वायर्स रहेंगे तो जल्दी से मैं यहाँ का tire निकालता हूँ और यहाँ पर बैटरी के साथ में मैं इसे attach कर लेता हूँ input voltage में और यहाँ पर output को मैं directly motor के यहाँ पर attach कर लेता हूँ हमारी car बनकर पूरी तरीके से ready है अब हम कोई भी एक टीवी का remote control ले गए जैसा कि यहाँ पर मैं एक सटा box का remote control ले रहा हूँ और आप देख सकते हो दोस्तों काफी बहतर तरीके से car चल रही है काफी fast भी है और इसका connection भी बहुत ही बहतर है तो आप छोटे बच्चे को यह चीज बना कर दे सकते हो उन्हें काफी ज्यादा पसंद आएगी आप चाहो तो किसी अलग तरीके से भी बना सकते हो लेकिन ज जैसा कि आप यहाँ पर देख सकते हैं इसका sound भी आप सुन सकते हो काफी बहतर बनिये दोस्तों fast भी है और बहतर चलती है आप इसका sound सुन सकते हो दोस्तों कितनी fast है और यहाँ पर आप दोस्तों कोई भी remote control यूज़ कर सकते हो चाहे फिर वो AC का remote control हो या फिर setup box या फिर TV या फिर कोई और चीज का आप किसी भी remote control का इस्तमाल कर सकते हो सिर्फ वो IR-based receiver या फिर IR-based transistor वाला remote control होना चाहिए तो दोस्तों ये वीडियो आपको कैसी लगी नीचे comment करके जरूर बता है और please दोस्तों comment करें क्योंकि आपके comment से मुझे motivation मिलता है ऐसी वीडियो आपके लिए बनाने के लिए वीडियो को एक like कर दीजिए और चैनल को subscribe करना मत भूलिया बैल आइकन जरूर प्रेस करें मिल करूलिया नीचे टेडियो